Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya नाम तो बड़ा अच्छा है, लेकिन फिल्म कैसी होगी आइए आपको बताते हैं। हे गाइस, मैं हूं दामिनी और आप देख रहे हैं Buzzzooka. shahid kapoor Kriti Sanon की स्टारर फिल्म Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya comedy, drama और फन से भरपूर है। लेकिन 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 आपने एक चीज नोटिस की कि इस फिल्म को रिलीज के लिए बेहद ही कम दिन बचे हैं और साथ ही साथ ट्रेलर को आउट हुए काफी दिन हो चुके हैं, लेकिन अभी भी इस फिल्म को लेकर काफी बातचीत नहीं हो रही है। इसके साथ ही जहां एक तरफ इस फिल्म को लेकर बातचीत नहीं हो रही है, तो दूसरी तरफ फिल्म के एक गाने का हुक स्टेप सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा लाइमलाइट में बना हुआ है। तो आज के स्पेशल वीडियो में हम इसी टॉपिक पे बातचीत करेंगे कि आखिर शाहिद और कृति का ये फिल्म कैसा होने वाला है, कितने बजट में बना है, ऑडियंस का दिल जीत पाएगी या फिर नहीं, हिट होगी या फ्लॉप, और किसके डायरेक्शन में बना है। वेल आइए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो कास्टिंग के मामले में ना मेकर्स का कोई जवाब नहीं है, क्योंकि उन्होंने दो ऐसे स्टार कास्ट को फिल्म के लिए कास्ट किया है जिनकी अच्छी खासी तगड़ी फैन फॉलोइंग है। साथ ही साथ shahid kapoor ने पिछले लंबे वक्त से कई हिट फिल्में भी दी हैं। वहीं कृति सेनन की चार्मिंग अदाओं के उनके फैंस दीवाने हैं। इन दोनों के अलावा इस फिल्म में धर्मेंद्र पाजी नजर आने वाले हैं, उनके साथ साथ डिम्पल कपाड़िया भी नजर आने वाली हैं। ऐसे में इन दोनों की जोड़ी काफी फ्रेश और बेस्ट मानी जा रही है। वेल अगर मैं बात करूं इस फिल्म की स्टोरी की, तो अगर आपने ट्रेलर देखा है ना तो वेल एंड गुड, और नहीं देखा तो रजनीकांत की रोबोट फिल्म तो आपने जरूर देखी होगी। अब रोबोट में जिस तरह से भाई रजनीकांत का डुप्लीकेट रोबोट था और लोगों को प्यार हो जाता है, मतलब एक इंसान को रोबोट से प्यार हो जाता है, कुछ इसी तरह की स्टोरी आपको इसमें देखने को मिलने वाली है। लेकिन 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 भाई मेकर्स ने ना यहीं पर गेम खेल दिया है, स्टोरी को थोड़ा सा चेंज कर दिया है और इसमें थोड़ा सा क्रिस्प और ड्रामा ऐड कर दिया है। वेल ट्रेलर देखने के बाद भाई साहब एक मिनट के लिए तो ऐसा लगा कि अब मूवी में कुछ बचा ही नहीं है, क्योंकि मेकर्स ने तो फन से लेके सस्पेंस से लेके ड्रामा से लेके हर चीज को उन्होंने ट्रेलर में ऑलरेडी दिखा दिया था। अब ऐसे में ऑडियंस के मन में एक ही सवाल चल रहा है कि आखिर मेकर्स उनको क्या दिखाने वाले हैं फिल्म में। तो आपके इस सवाल का जवाब मैं दे देती हूँ। वेल जिस तरह से मेकर्स ने आपको ऑलरेडी ट्रेलर में दिखाई दिया है कि एक ह्यूमन बीइंग के और एक रोबोट के बीच में प्यार हो गया है, साथ ही साथ हैरान कर देने वाली बात वो दोनों फिजिकल भी हो जाते हैं। तो मूवी में आपको देखने के लिए ये बचा है कि सिफ्रा और आर्यन यानी रोबोट और ह्यूमन का प्यार एक होगा या फिर ये हो जाएंगे हमेशा के लिए जुदा। वेल अगर अब मैं बात करूं इस मूवी के सबसे अहम मुद्दे यानी बजट की, कि आखिर ये रोबोटिक फिल्म कितने बजट में बनी है, ये जानना तो हर कोई चाहता है। तो मैं आपको बता दूं, रिपोर्ट्स के मुताबिक ये फिल्म चालीस करोड़ के बजट में बनाई गई है। अब ऐसे में ये देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा कि किस तरह का एक्शन और किस तरह का ड्रामा फन आपको इस फिल्म में देखने को मिलेगा। फिर अब हम बात करते हैं अपने सबसे अहम मुद्दे पर, जिसे जानने के लिए आप भी काफी ज्यादा एक्साइटेड हैं कि आखिर ये फिल्म हिट होगी या फिर फ्लॉप।
तो जिस तरह का इस फिल्म में ड्रामा, रोमांटिक सीन दिखाया गया है, साथ ही साथ जिस तरह की कॉमेडी और फन दिखाया गया है, ये फिल्म उन ऑडियंस को काफ़ी पसंद आने वाली है जिन्हें रोमांटिक और ड्रामेटिक फिल्म देखना काफ़ी पसंद है, साथ ही साथ जिन्हें रोबोटिक फिल्म देखना पसंद है। क्योंकि ये फिल्म वैलेंटाइन डे के वीक में आ रही है, ऐसे में कपल्स का भी प्यार इसे काफ़ी मिल सकता है। लेकिन अगर मैं बात करूँ स्टोरी की, तो जिस तरह की स्टोरी इसमें दिखाई गई है, इस तरह की स्टोरी की फिल्में ऑलरेडी ऑडियंस कई बार देख चुकी है, तो शायद ऐसा हो सकता है कि इसका इफेक्ट हमें बॉक्स ऑफिस कलेक्शन पर देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर आपने ट्रेलर देखा और इस रिव्यू से जो कुछ भी समझ में आया आपको, आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके ज़रूर बताएं कि क्या लगता है आपको कि ये फिल्म हिट होगी या फिर फ्लॉप। लेटेस्ट अपडेट्स के लिए देखते रहें बज़ूका। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।